जे मसी की दोस्तों, आज की सुर्गेवन्ना का भाग हमने लिया है इफिसियो की पत्री, उसका पांचवा अध्याय और उसका उन्तिस्वा वचन वचन कहता है, कोई अपनी देह से घ्रेना नहीं करता, वरन उसका पालन पोशन करता है, जैसे कि मसी भी कलीशिया का पालन पोशन करता है, धन्यवाद इस वचन के लिए धन्यवाद पिता परमेश्वर तुने कलीसिया की रशना की दोस्तों मैं जब इस वचन को पढ़ता हूँ मैं क्या देखता हूँ मैं देखता हूँ कि परमेश्वर ने ईशुमसी के द्वारा जो कलीसिया की रशना की वो क्यों की क्यों इशुमसी ने 2000 साल पहले कलीसिया बनाई ताकि हम उस कलीसिया में रहते हुए उस पिता को जाने उस परमेश्वर को जाने उसकी योशना को जाने उस परमेश्वर वो जो हमारा पिता है हम उसकी संतान है उसकी योशना है क्या है हमारे लिए वो क्यों उसने क्यों इस सिस्ट्री की रशना की हूँ क्यों उसने इशू मसी को धर्टी पर भेजा क्यों इशू मसी ने क्रूस पर बलेदान किया क्यों इशू मसी ने कोड़े खाए क्यों इशू मसी ने मरने के बाद तीन दिन के बाद वो जिन्दा हुआ उसने मौत को हराया उसने शैतान को हराया अदलोग की कुझियां हासिल की वो क्यों हुआ वो रहस्य क्या है वो भेद क्या है इसे जानने के लिए परमेश्वनेश मसी ने कलीसिया का कलीसिया की स्थापना की उसकी रशना की और इसलिए उसने कहा कि कलीसिया में अदलोग के फाटक प्रबल नहीं होंगे जैसे हम शरीर का पालन पोशन करते हैं अपने शरीर को प्यार से अपने शरीर के लिए हम बहुत कुछ सोचते हैं उसको निखारते हैं उसको सामारते हैं उसी तरीके से बाइबल कहती है, बच्छन कहता है, कि इश्यू मसी अपनी कलीसिया का पालन पोशन करता है, दोस्तों अगर हम किसी कलीसिया से जुड़े हुए हैं, तो आप निश्चित जानें, कि आपका पालन पोशन निश्चित है, आपका फल निश्चित है, वो ग्यान ज साथ रहे कर, वफदारी के साथ रहे कर समर्पित मन से हमें वहां पर परमेश्र के वच्छनों की सेवा करनी है, हमें जो अधिकार दिया गया है, क्योंकि कलीसिया उसकी दे है, और हम उसके अंग है हालेलुया, हम एक अंग बनकर, हमें अपने अंग का पूरा पूरा काम करना है हालेलुया, इसलिए यहना पंद्रा का बाच कहता है, मैं दाखलता हूँ तुम डालिया हो, जो मुझ में बना रहता है और मैं उसमें, वो बहुत फल फलता है क्योंकि मुझ से अलग होकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते अलेलुया, हम कलीसिया से होकर, अलग होकर हमेशी मुझ से अलग होकर कुछ नहीं कर सकते हमारा फल परमेश्वर में है हमारा कल कलीसिया, हमारा फल कलीसिया में रहते हुए है कभी-कभी शैतान हमें वरकलाता है कभी-कभी मैंने लोगों को देखा है कि लोग कहतें कि नहीं, आज मैं कलीसिया नहीं गया, आज मैं टीवी पर आपका सूर समझार सुन लिया, आज हमने अपने आप वचन पड़ा, नहीं दोस्तों, हमें कलीसिया जाना है, उसकी आग्या है, वो विश्राम का दिन है, और परमेश्व की कलीसिया में रहते हुए, कुछ विश्यां को लेता हूँ, और सोचता हूँ कि आज मैं कलीसिया में जाकर गहूँगा, लेकिन जब मैं कलीसिया में पहुंचता हूँ, तो पवितरात्मा कुछ और ही मेरे द्वारा बोलवाता है, मैं समझ नहीं पाता हूँ कि ये क्यों हो रहा है, मैंने तो कुछ और सोचा था. लेकिन मैं कुछ और बोल रहा हूँ लेकिन सभा के अंद में दोस्तों मुझे प्रमाण मिलता है. कोई बहन, कोई भाई आकर मुझे से कहता है कि पास्वार ये वचन आज मेरे लिए था आज इस वचन के दोरा मुझे शुदता मिली, आज इसवचन के दोरा मेरे जीवन मे काम हो रहा है मेरे जीवन परिवर्तित हो गया इसलिए दोस्तों हम उसकी देह के अंग है इसलिए मसी जो कलीसिया का पालन पोशण करता है आप निश्चिनत रहें आप चिंतित ना रहें लोग कलीसिया जाते हैं चंगाई के लिए लोग कलीसिया जाते हैं अपनी नौकरी पाने के लिए अरे नहीं कलीसिया है उसको जानने के लिए उससे प्यार करने के लिए परमेशिय के करीब आने के लिए उसको अपना बनाने के लिए कलीसिया में वो आपका इंतजार करता है जब आप कहते हैं कि हम कलीसिया आ रहे हैं उस समय पर मेश्यर वहा होता है जहाँ दो या तेन विश्वास के संग उपस्थित होते है मैं वहाँ पर आता हूँ वो आपका इंतजार करता है इसलिए हम समय से कलीसिया जाएं वक्त से पहले कलीसिया जाएं मनम करते हुए जाएं कलीसिया जाने से पहले घर में प्रात्ना करें घर में प्रात्ना करके हम कलीसिया में पैर रखें हालेलोया और तब हम उसकी उपस्थती उसका आशीश उसका सुख भोग पाएंगे हम उसके अंग हैं और वो अपनी देह से प्यार करता है वो अपने शरीर से अपनी कलीसिया से प्यार करता है कलीसिया उसकी दुलन है इसलिए मेरे प्यारे भाई बेहनों हमें कलीसिया से जुड़े रहना है और हर अविवार, हर दिन जो निश्टित है कलीसिया के लिए, उसमें हमें पहले पहुँशना है, बाद में नहीं, परमेशर के बाद नहीं जाना है, परमेशर से पहले पहुँशना है, और हमें अपने काम करने हैं इमानदारी और वफादारी के साथ, क्योंकि मसी कलीसिया का पालन पोशन करता है, मसी हमारा पालन पोशन करता है, यह उसका वादा है, हालेलुया, वो हमारे जीवन में फ़ल लेकर आता है, आए दोस्तों हम प्रात्रा करते है, धन्यमात परमिशर इस ग्यान के लिए, धन्यमात पिता परमिशर तुने ईश्य मसी के तवरा कलीसिया का इ आज की सुफ़ा अध्वुत है परमिश्यर मैं प्रात्रा करता हूं सुने भाई भेलों के लिए सुक और आशीश और बुद्धी और ग्यान प्रात्रा अपने सुनी को बूल किये मैं आलेलोगी